तो नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूँ आपके अन्य चैनल में। तो दोस्तों आज हम review करेंगे sodium hypochlorite का। तो जैसे कि हम लोग देख सकते हैं आजकल कोरोना का हर तरफ प्रसार हो गया है और उसकी वजह से काफ़ी सारे जर्म्स एंड एंटी बैक्टीरियल चीज़ों का उपयोग हमारी ज़िंदगी में बढ़ चुका है। सैनिटाइज़र जो कि पहले लोग काफ़ी सारे लोग जानते भी नहीं थे, आज वो सैनिटाइज़र धड़ल्ले से यूज़ कर रहे हैं। इन सभी में एक उत्सुकता बनी जा रही है दोस्तों लोगों के अंदर कि sodium hypochlorite क्या कोरोना से हम लोगों का बचाव कर सकता है। क्या हमें हर चीज़ को साफ़ करने के लिए, वो चाहे ऑफिसेस हो या फिर घर के एकदम बहुत सारे जो जर्म से रिलेटेड एरियाज़ है उनको साफ़ करने के लिए इसका यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो इन सभी चीज़ों का आंसर जानते हैं और मेजरली आंसर जानते हैं कि कोरोना के बचाव के लिए क्या ये एक बेहतरीन सोल्यूशन हो सकता है हम लोगों के लिए, इसका भी आंसर हम लोग इसमें जानेंगे दोस्तों। तो sodium hypochlorite का ये बॉटल आप देख सकते हो दोस्तों, पाँच लीटर का ये बॉटल है जो हमने ख़रीदा है हमारे घर के लिए। और ऑब्वियसली इसी चीज़ से आपको समझ में आ चुका होगा कि जी हाँ, इसका उपयोग काफ़ी ज़्यादा है। और एज अ जर्म्स रिलेटेड या फिर एंटीबैक्टीरियल रिलेटेड ये सॉल्यूशन हम लोग बहुत ज़्यादातर यूज़ कर रहे हैं आजकल। तो फर्श को साफ़ करने के लिए वगैरह और इसका यूज़ ज़्यादातर हो रहा है। तो इसका अगर मैं review करना चाहूँ after using it from at least one and half month, जैसे कि डेढ़ दो महीने से आजकल मैं हम लोग यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद ही मैंने सोचा कि इसका review सचमुच किया जा सकता है, क्योंकि उसके जो इफ़ेक्ट है वो भी हमने फील किया है। तो पहली चीज़ आपको बता दूं कि ये जो सॉल्यूशन है ये काफ़ी महंगा आता है दोस्तों, पाँच लीटर का है, आठ सौ पैंतालीस लगभग साढ़े आठ सौ रुपये की इसकी प्राइस है और वैलिडिटी इसकी 2021 तक है मार्च के। तो ऐसा ये doctor sorry D Rajesh pharmaceuticals pharmaceuticals का ये एक सॉल्यूशन है sodium hypochlorite. जैसे कि हम लोग जानते हैं कि डीजर्मिंग करना होता है हमें काफ़ी सारे प्रीमाइसेस को, फ्लोर, बाथरूम्स को, टॉयलेट्स को, इन सब चीज़ों को हमें जब डी जर्मिंग करना होता है, वहाँ से जर्म्स हटाने होते हैं। काफ़ी सारे ऐसे एरियाज़ होते हैं बहुत ज़्यादा इन्फेक्टेड होते हैं, वहाँ पर कोई कोई हमारे जो हार्पिक वगैरह है ऐसे सॉल्यूशन काम ही नहीं करते हैं और वहाँ पर जर्म्स इतने ज़्यादा है ऐसा हमारे समझ में आ जाता है, तो उसे हटाए कैसे। तो सबसे बेहतरीन ये सॉल्यूशन है दोस्तों sodium hypochlorite. आप, मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि आपको इसी कंपनी का यूज़ करना है इस सॉल्यूशन का, बट आप कोई भी कंपनी ले सकते हो, बट sodium hypochlorite के जो घटक है वही काफ़ी है डी जर्मिंग करने के लिए। हालाँकि डी राजस का सॉल्यूशन हम यूज़ कर रहे हो, हमें बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट यहाँ पर लग रहे हैं। वो जो कैंस आते हैं जिसमें केरोसिन भरा हुआ रहता है, वैसे क्या ना होते हैं ना जिसमें अपना जो केरोसिन हम घासलेट जिसे कहते हैं, उस तरीके के कैंस में भी वो आता है। बट I thought के फ़र्स्ट टाइम हमारे घर के लिए ले रहे हैं और ऑफिस को भी क्लीन करना है, सो एक रेप्यूटेड कंपनी का ही इसको लिया जाए। तो दोस्तों इसका यूज़ करने का एक तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपको डीजर्मिंग करना है अपना ऑफिस का प्रीमाइसेस, जैसे कि फ्लोर का और बाथरूम टॉयलेट्स होंगे आपके ऑफिस के प्रीमाइसेस या फिर घर में भी होंगे, काफ़ी सारे लोग आप लोग यूज़ कर रहे होंगे, तो एक 400 सौ एम एल sodium hypochlorite लीजिए आप 10 लीटर पानी में। 10 लीटर अपने बकेट में एक पानी लीजिए, उसमें का 400 एम एल या फिर 500 एम एल उसमें डाल दीजिए sodium hypochlorite. जो भी अपनी थम्सअप की बॉटल आता है 400-500 एम एल की, उसमें लेकर के मिला दीजिए अच्छे से और आ, उसका यूज़ कर लीजिए उसको क्लीन करने के लिए। वो हाथ से नहीं करना है, कपड़े से, ऐसा कपड़ा नहीं लेना है जिसको हाथ लगा के आप लोग क्लीन करोगे, वैसा बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। आपको वो जो आता है ना डंडे वाला, उसको लगा होता है कपड़ा आजकल साफ़ करने के लिए, उसी का ही यूज़ करना है। क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों इसको यूज़ करने की जो है वो है प्रिकॉशंस। आपको बहुत ज़्यादा प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा अगर आप इसको यूज़ कर रहे हो तो। तो अगर दूसरी चीज़ अगर आ जाती है कि बहुत ज़्यादा कंटेमिनेटेड एक आधा सरफेस है, बहुत ज़्यादा ही ख़राब हो चुका है, वहाँ पे जर्म्स भी बहुत ज़्यादा है, जैसे ऑफिस प्रीमाइस होता है, काफ़ी सारे हज़ारों हज़ारों लोग आपके ऑफिस में आते होंगे और उसको यूज़ करते होंगे, तो वहाँ पर आपको दोस्तों ऐसा करना है कि एक से दो लीटर sodium hypochlorite को दस लीटर पानी में मिलाना है, ताकि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन वहाँ पे वो दोस्तों बन जाएगा और जर्म्स को या फिर किसी भी चीज़ को वो ईजिली हटा देगा। तो वहाँ पर क्या करोगे आप, एक से दो लीटर लोगे। हर मैं सजेस्ट करूँगा कि डेढ़ लीटर तो लेना ही चाहिए, क्योंकि हमारा भी जो ऑफिस है वहाँ पे हमने डेढ़ लीटर लगभग सोल्यूशन लिया था, दस लीटर पानी में पूरा ऑफिस को क्लीन कर लिया था। तो मेजर थिंग आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, जो सबसे मेजर और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि प्रिकॉशंस आपको लेने हैं। ये एक non medical and external use के लिए ही ये सॉल्यूशन है, जो कि लेबोरेटरी का रिएजेंट भी हम इसे कह सकते हैं। तो मैं दोस्तों यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि इसको अवॉइड कीजिए, किसी भी हाथ को या फिर आपके कपड़े को लगने से अवॉइड कीजिए। अगर केमिकल गॉगल्स आपके पास होंगे, रबर के ग्लोव्स, हैंड ग्लोव्स जो रहते हैं, एप्रॉन आपके पास होगा, तो उसको ठीक से चढ़ा के ही इस सॉल्यूशन का डायरेक्टली यूज़ कीजिए दोस्तों। ओके, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना ही है। ये concentration is not guaranteed as a use beyond our control, क्योंकि वो लोग खुद ही बोल रहे हैं कि अगर आप किसी भी तरीके से, अगर हम जो कहते हैं ना कि एकदम <clears throat> वाहियत तरीके से यूज़ कर ले, ले, ले रहे हैं कुछ लोग इसका और बाद में बोल रहे हैं कि इसके बहुत ज़्यादा डिस डिसएडवांटेजेस हो गए या फिर हमारा बॉडी को बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया या फिर कुछ बैड इफ़ेक्ट हो गए, साइड इफ़ेक्ट हो गए, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। ये ऐसा खुद ही कंपनी सजेस्ट आपको करती है। तो अवॉइड कीजिए कि चिल्ड्रन के कांटेक्ट में तो ये बिल्कुल ही ना आए। जितना दूर रख सकते हो आप चिल्ड्रन से इस सॉल्यूशन को दूर रखिए। सो फाइनली review के बारे में यही कहना चाहूँगा कि बेस्ट सॉल्यूशन है, आप इसको यूज़ कीजिए। और एक चीज़, हमने इसका यूज़ किस तरीके से किया देखिए, काफ़ी लगभग एक से डेढ़ लीटर लिया, दस लीटर पानी में, बारह लीटर पानी में, और हमारा जो आजू बाजू का सरफेस एरिया है घर के आजू बाजू में, वहाँ पे भी दोस्तों उसकी जो हम कहते हैं ना खेतों में जैसे उसको फवारा लगाया जाता है, उस तरीके का भी लगा दिया दोस्तों। तो उससे भी काफ़ी सारे जर्म्स जो है वो ख़त्म हो गए और मच्छरों से भी इस लगभग हमें छुटकारा मिल गया। I don't know कि इसका यूज़ वहाँ पे होता है या नहीं, बट काफ़ी कम तादाद हमें मच्छरों की दिखाई दी गई जब इसका फवारा हर तरफ घर के आजू बाजू कर दिया गया और दीवारों पे भी हमने कर दिया। सो ऑफिस के लिए, घर के लिए और आपकी फैमिली अगर बहुत बड़ी है तो उसके लिए तो बहुत ही ज़रूरी है इस सॉल्यूशन का यूज़ करना। मैं ये गारंटी नहीं लेता कि कोरोना के बचाव के लिए होगा या नहीं, बट डेफिनेटली आपको सरफेस तो क्लीन हो ही जाएगा और काफ़ी सारे जर्म्स मर ही जाएंगे। सो दोस्तों ये था मेरा मेरे तरफ से इस आ, sodium hypochlorite का review. ज़रूरी नहीं है इसी कंपनी का आपको लेना है, कोई भी ले लीजिए और उसका यूज़ आप कीजिए, आपको फ़ायदा ही होगा। Thank you so much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इन्फॉर्मेशन को शेयर कीजिए। Thank you.